नमस्कार, VKB NEWS के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज के हेडलाइंस पर।
बिजली का करंट लगने से कलमेश्वर में दो महिलाओं की मौत, बाथरूम में खुले तार से लगा करंट, मौत से शहर में मातम। डब्ल्यूसीएल कर्मचारियों की दिवाली होगी धमाकेदार, इस वर्ष बोनस में मिलेंगे बहत्तर हजार। दिल्ली में कोल इंडिया की बैठक में लिया गया निर्णय। और दो वैक्सीन लेने वालों को ही नवरात्रि में मंदिरों में प्रवेश, चार हजार पुलिसकर्मी रहेंगे नवरात्रि बंदोबस्त में तैनात।
और अब खबरें विस्तार से। कलमेश्वर शहर के दुर्गा मंदिर परिसर तथा पार्षद मीना शिरभाते के घर के समीप दो महिलाओं को करंट लगने से उनकी मृत्यु हो गई। यह घटना मंगलवार की दोपहर को हुई। इस घटना के बाद परिसर में शोक की लहर पसर गई।
प्राप्त जानकारी के अनुसार मृतक 55 वर्षीय मंजूबाई पुरुषोत्तम विरुलकर तथा 42 वर्षीय अलका विरुलकर कमलेश्वर के वार्ड क्रमांक 6 में रहने वाली है। मंजूबाई दोपहर को अलका के घर गई थी। वह बाथरूम की ओर से जा रही थी। वहां बिजली के तार को मंजू का हाथ लग गया। तारों में करंट दौड़ रहा था। वह करंट लगने से गिर पड़ी। मंजू की आवाज सुनकर उसे छुड़ाने के लिए अलका दौड़ पड़ी, लेकिन मंजू को शौक लगा था। जैसे ही अलका ने हाथ बढ़ाया, उसे भी करंट ने अपने चपेट में ले लिया। करंट लगने से दोनों महिलाओं की घटनास्थल पर ही मृत्यु हुई। विगत दो माह पूर्व अलका के पति निरंजन की मृत्यु हुई थी तथा मंजूबाई शिक्षक कॉलोनी में रहती थी। मंगलवार को कुछ सामान लेने के लिए अलका के घर आई थी। घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस घटनास्थल पर पहुंची। वह जांच कर दोनों को ग्रामीण चिकित्सालय ले जाया गया। इन दोनों महिलाओं की मृत्यु से शहर में शोक लहर है। आगे की जांच पुलिस निरीक्षक आसिफ राजा शेख कर रहे हैं।
कोल सेक्टर के लाखों कर्मचारियों की नजर कोल इंडिया प्रबंधन और यूनियन की बैठक पर टिकी हुई थी। दिवाली पर बम्पर बोनस मिलने पर वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड के कर्मचारी भी गदगद हो गए हैं। दिल्ली में आयोजित बैठक में कोल इंडिया के अधिकारी, अनुषंगिक कंपनियों ने प्रमुख एवं विभिन्न श्रमिक यूनियनों के प्रतिनिधि शामिल हुए। बैठक में तय किया गया कि इस वर्ष बहत्तर हजार पाँच सौ रुपए का परफॉर्मेंस लिंक रिवॉर्ड दिया जाएगा।
वेस्टर्न कोल फील्ड लिमिटेड द्वारा हर वर्ष कर्मचारियों को बोनस दिया जाता है, लेकिन बोनस की रकम इतनी होती है कि सभी सरकारी एजेंसियों की नज़र लगी रहती है। पिछले वर्ष बोनस की राशि अड़सठ हजार रुपए थी। यूनियन एक लाख रुपए की मांग कर रही थी, लेकिन संभावना जताई जा रही थी कि पचहत्तर हजार रुपए में बात बनेगी, लेकिन बैठक में बहत्तर हजार पाँच सौ रुपए देने पर बात फाइनल हुई। बोनस की यह रकम 11 अक्टूबर के पूर्व भुगतान करने का आश्वासन दिया गया है। वेस्टर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड में नॉन एग्जीक्यूटिव श्रेणी के कर्मचारी के रूप में लगभग चौंतीस हजार दो सौ चौहत्तर कर्मचारी कार्यरत है। संजीव नंदी ने बताया कि यूनियन की यह जीत है और इससे विदर्भ और मध्य प्रदेश में कार्यरत कर्मचारियों में खुशी की लहर है। विदर्भ और मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में कार्यरत कर्मचारियों पर लगभग दो सौ सत्तावन करोड़ रुपए बोनस पर खर्च होने से क्षेत्र को भी इसका लाभ मिलेगा।
नवरात्रि में भक्त मंदिरों में दर्शन कर सकेंगे, इसके लिए कोविड नियमों का पालन करना जरूरी है। कानून व्यवस्था बनाए रखने के साथ ही प्रशासन द्वारा जारी किए गए कोविड दिशा निर्देशों का पालन करवाना भी पुलिस की जिम्मेदारी है। नवरात्र को लेकर पुलिस विभाग ने कमर कस ली है। भले ही इस वर्ष भी नवरात्र पर गरबा के आयोजन न हो, लेकिन मंदिर में दर्शन करने वाले श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ सकती है। इसीलिए शहर में 4000 पुलिस अधिकारी और कर्मचारी नवरात्र बंदोबस्त में लगाए गए हैं। इनके अलावा 800 होमगार्ड और एसआरपीएफ की एक कंपनी भी संवेदनशील स्थानों पर तैनात रहेगी।
नवरात्रि के वक्त सबसे ज्यादा भीड़ कोराड़ी मंदिर में होती है। केवल कोराड़ी मंदिर में आला अधिकारियों के अलावा 500 कर्मचारी तैनात किए जा रहे हैं। इसके अलावा आज्ञाराम देवी मंदिर और पारडी के भवानी मंदिर में भी तगड़ा बंदोबस्त तैनात किया जाएगा। केवल दोनों डोज ले चुके लोगों को ही प्रमाण पत्र के साथ मंदिरों में प्रवेश दिया जाएगा। पैंसठ से ज्यादा और 18 से कम आयु के लोगों के लिए मंदिर में प्रवेश वर्जित है। नवरात्र के दौरान जागरण के कार्यक्रम भी आयोजित किए जाते हैं। परिस्थिति को देखकर ही कार्यक्रम की अनुमति दी जाएगी। शहर में 436 मंडलों ने अनुमति ली है। सीपी अमितेश कुमार ने नागरिकों से सावधानी बरतने की अपील की है। उन्होंने कहा कि मंदिर में जाने वाले श्रद्धालुओं को कोविड नियमों का सख्ती से पालन करना होगा। शहर की स्थिति सुधरी है, लेकिन कोविड का संक्रमण अभी खत्म नहीं हुआ है। जिन लोगों ने वैक्सीन के डोज नहीं लिए हैं, वे मंदिर और भीड़-भाड़ वाली जगहों पर न जाएं।
उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में रविवार को हुई हिंसा के विरोध में आम आदमी पार्टी ने कैंडल मार्च निकाला। इस दौरान हिंसा में मृत किसानों को श्रद्धांजलि भी अर्पित की गई।
सीताबर्डी के मुंजे चौक से वैरायटी चौक पर मार्च के दौरान पार्टी ने आरोप लगाया कि केंद्र में तानाशाही सरकार है, जिसके चलते सरकार देश के किसानों के साथ अन्याय कर रही है। यहां तक कि जब लखीमपुर में किसान अपने घर लौट रहे थे, तब उन पर सीधी गाड़ी चलाकर उनको रौंदा गया, जो काफी शर्मनाक था, जिसका निषेध करते हुए आम आदमी पार्टी ने मंगलवार शाम को कैंडल मार्च निकालकर लखीमपुर की घटना का विरोध किया।
मिहान की गति को बढ़ाने के लिए राज्य सरकार की ओर से और उनतालीस करोड़ रुपए दिए गए हैं। इससे भू संपादन, पुनर्वास और अन्य कार्यों पर खर्च किया जाएगा। निधि मिलने से रुके हुए कार्यों को गति मिलेगी, साथ ही प्रकल्पग्रस्तों का अटका हुआ मुआवजा भी जल्द ही मिल सकेगा।
मिहान के लिए शिवन गांव का भू संपादन किया जाना है। इन सभी गांव का चिंच भुवन में पुनर्वास किया जाएगा। इसके बाद शिवनगांव विमानतल का हिस्सा बन जाएगा। गांव के 50 प्रश्न नागरिक स्थानांतरित हो चुके हैं। राज्य सरकार ने मिहान के लिए 260 करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। इसी के अंतर्गत अभी उनतालीस करोड़ रुपए प्रदान किए गए। इनमें से भूसंपादन के लिए करीब 29 करोड़ बारह दशमलव पाँच प्रश्न सानुग्रह अनुदान सहित प्रकल्पग्रस्तों के पुनर्वास के लिए 2 करोड़ रुपए प्रदान किए जाएंगे। वायुसेना के जयतला स्थित मार्ग का भी निर्माण किया जाएगा। कलम 18 के तहत न्यायालय के आदेश के अनुसार बढ़ाकर दी हुई नुकसान भरपाई के लिए 5 करोड़ और कलम 18 के तहत आने वाले प्रकरणों के लिए करीब 2 करोड़ रुपए मिलेंगे। मिहान में नई नई कंपनियां आ रही है। अस्पताल, निवासी और व्यावसायिक संकुल भी बन रहे हैं। इसे देखते हुए सरकार ने मिहान को बूस्ट देने का निर्णय लिया है। एमएडीसी के एमडी दीपक कपूर ने बताया कि राज्य सरकार की ओर से हाल ही में इस संदर्भ में आदेश जारी किया गया है। इससे प्रकल्पग्रस्तों को राहत मिलेगी।
वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है। अफगानिस्तान के ताज़ा घटनाक्रमों को देखते हुए सुरक्षा एजेंसियों ने विमानतल की सुरक्षा और कड़ी करने के लिए कदम उठाए हैं। एटीएस और सीआईएसएफ की ओर से विमानतल की सुरक्षा दीवार से लगे इलाकों के नागरिकों को कुछ निर्देश दिए गए हैं।
Nagpur के अंतर्राष्ट्रीय विमानतल की सुरक्षा दीवार से लगकर बस्ती बसी है। यहाँ की सोसाइटी के एक पदाधिकारी ने बताया कि अफगानिस्तान के हालातों और शहर में कुछ संदेहास्पद लोगों की मौजूदगी को देखते हुए नागरिकों को सतर्कता के कुछ निर्देश दिए गए। एयरपोर्ट और इसके आसपास फोटोग्राफी पर रोक लगा दी गई है। कोई फोटोग्राफी करता दिखे तो तुरंत इसकी सूचना सीआईएसएफ को देने के निर्देश दिए गए हैं। यह भी कहा गया है कि किसी भी अनजान व्यक्ति को कोई जानकारी न दे। इसका भी ध्यान रखा जाए कि घर की छतों पर कोई कार्यक्रम आयोजित करने पर लाइटिंग का प्रकाश एयरपोर्ट पर न जाए। परिसर की एक सोसाइटी की ओर से नागरिकों को कहा गया है कि जिन मकान मालिकों ने किराएदार रखा है उनका पुलिस वेरिफिकेशन कर पूरी जानकारी नियंत्रक कक्ष को दी जाए। उनके आधार कार्ड की कॉपी भी जमा कराने को कहा गया है। नागरिकों से कहा गया है कि यह जानकारी एटीएस और सीआईएसएफ को जल्द से जल्द देनी है।
प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत वर्ष 2022 तक सभी को अपने हक का घर प्रदान करने की घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा की गई थी। वर्ष 2017 में ही यह घोषणा भले ही हुई हो, लेकिन मनपा की ओर से पीएम आवास योजना को गंभीरता से ही नहीं लिया गया। यही कारण है कि अब तक इसका लाभ नहीं मिल पाया है। प्रधानमंत्री की योजना होने के बावजूद केंद्र सरकार से इसके लिए कोई निधि नहीं मिलने का खुलासा महानगर पालिका प्रशासन ने किया है।
मंगलवार को महानगर पालिका में आयोजित बैठक में पार्षद वैशाली नारनवरे की ओर से इस संदर्भ में प्रश्नोत्तर काल में मुद्दा उठाया गया, जिस पर जवाब देते हुए प्रशासन ने बताया कि पीएम आवास योजना को चार वर्गों में बांटा गया था, जिनमें पहले के तीन वर्ग के अनुसार योजना का क्रियान्वयन करना मनपा के लिए संभव नहीं हो सका। हालांकि चौथी योजना में दो लाख पचास हजार के अनुदान के लिए 8,300 लोगों ने आवेदन तो किए थे, किंतु इनमें से 2,328 लोग ही अनुदान के लिए योग्य करार दिए गए, फिर भी इन्हें अनुदान का लाभ नहीं मिला है। प्रशासन की ओर से बताया गया कि 2328 में से सर्वप्रथम 113 लोगों को लाभ देने डीपीआर तैयार किया गया, जिसमें से केवल 6 लोगों के डीपीआर को मंजूरी मिली। इसमें भी राज्य सरकार ने 45 लाख रुपए की निधि आवंटित की, जबकि केंद्र सरकार से निधि प्राप्त नहीं हुई है। चर्चा के दौरान पार्षद जितेंद्र घोड़ेसवार ने जानकारी मांगी कि सरकार को प्रस्ताव कब भेजा गया। उन्होंने कहा कि महानगर पालिका को भी अपनी जमीन पर घरकुल बनाने थे, किंतु इसमें मनपा ने एक भी घरकुल तैयार नहीं किया। प्रशासन की ओर से बताया गया कि 480 घरकुल तैयार करने की योजना थी, किंतु इसे मान्यता नहीं मिल सकी।
नरखेड़ वन परिक्षेत्र के बानौर क्षेत्र के अंतर्गत थड़ीपौनी से बानौर मार्ग के समीप नाले में तेंदुए का बछड़ा मृत अवस्था में दिखाई दिया। इस घटना के संबंध में वन विभाग की टीम को जानकारी मिलते ही टीम ने तत्काल घटनास्थल को भेंट देकर निरीक्षण व पंचनामा किया। मृत तेंदुए के बछड़े की उम्र करीब 9 से 12 महीने बताई गई।
वन विभाग से प्राप्त जानकारी के अनुसार नाले के पानी में डूब जाने से तेंदुए का शरीर फूला हुआ दिखाई दिया। इससे उसकी मृत्यु दो से तीन दिन पूर्व हुई होगी, ऐसा प्राथमिक निरीक्षण में पता चला है। मृत बछड़े का सिर शरीर से 100 मीटर दूरी पर मिला। इस घटना की जानकारी Nagpur वन विभाग के उप वन संरक्षक डॉक्टर हाडा को दी गई। इस प्रकरण में मामला दर्ज कर पीडी पालवे सहायक वन संरक्षक काटोल उप विभाग के मार्गदर्शन में संदिग्ध आरोपी की तलाश शुरू कर दी गई है। पोस्टमार्टम के लिए उसे transit treatment centre Seminary Hills ले जाया गया। शव विच्छेदन डॉक्टर कविता साखरे, पशुधन विकास अधिकारी, जिला पशु चिकित्सालय व डॉक्टर मयूर काटे, पशु वैद्यकीय अधिकारी ट्रांजिट ट्रीटमेंट सेंटर के नेतृत्व में किया गया। इस अवसर पर राष्ट्रीय व्याघ्र संवर्धन प्राधिकरण के निर्देशानुसार महाराष्ट्र राज्य वन्यजीवन मंडल के सदस्य कुंदन होते, मानद वन्यजीव रक्षक अजिंक्य भटकर, सहायक वन संरक्षक पीडी पालवे, वन परिक्षेत्र अधिकारी आर पी भिवगड़े, क्षेत्र सहायक जे आर धोंडगे की उपस्थिति में transit treatment centre Seminary Hills में उस तेंदुए का अंतिम संस्कार कर दिया गया।
महानगर पालिका कर्मचारियों और सेवानिवृत्ति कर्मचारियों के अलावा शिक्षकों को सातवां वेतन आयोग तो लागू किया गया, किंतु इसकी बकाया निधि अब तक नहीं दी गई। यहाँ तक कि छठवें वेतन आयोग का भी बकाया चल रहा है। इससे पहले भी कई बार आंदोलन किया गया, लेकिन ध्यान नहीं दिया गया। प्रशासन के ढूल-मूल रवैये के विरोध में राष्ट्रीय Nagpur कॉरपोरेशन एम्प्लॉयज एसोसिएशन की ओर से महानगर पालिका मुख्यालय में जमकर प्रदर्शन किया गया।
संगठन के अध्यक्ष सुरेंद्र टिंगने ने कहा कि संगठन की ओर से काफी समय पहले काम बंद आंदोलन किया गया था। आंदोलन के कारण स्थिति बिगड़ जाने से तत्कालीन महापौर के कक्ष में संगठन के साथ बैठक कराई गई, जिसमें बकाया का भुगतान करने की सहमति जताई गई थी। लेकिन बाद में संगठन के पदाधिकारी बदल जाने के बाद सत्ता पक्ष और प्रशासन ने मिलकर इस फैसले को ही बदल दिया। उन्होंने कहा कि कर्मचारियों की सुध लेने के नाम पर केवल राजनीति हो रही है। इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि छठवां वेतन आयोग लागू होकर वर्षों बीत गए, जिसका उनसठ माह का बकाया अब तक कर्मचारियों को नहीं दिया गया है। आंदोलनकर्ताओं ने कहा कि न केवल छठवें वेतन आयोग का बकाया है, बल्कि सातवें वेतन आयोग का भी सोलह माह का बकाया है। सातवां वेतन आयोग का बकाया चरणबद्ध तरीके से नियमित कर्मचारी, शिक्षकों और सेवानिवृत्त कर्मचारियों को देने की घोषणा की गई थी। एवजदार सफाई कर्मचारियों को नियमित करने की 20 वर्ष की शर्त रद्द कर अधिसंख्य पद नियमित आस्थापना पर लेने तथा उन्हें लाड़ पागे समिति की सिफारिशें लागू कर वारसा हक अबाधित रखने की मांग भी की।
शहर की भले ही अधिकांश सड़कें गड्ढों से सराबोर हो, इसके बावजूद इन्हें लेकर हो रही किरकिरी को देखते हुए महानगर पालिका द्वारा अब लीपापोती की जा रही है। इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि एक जोन में कई किलोमीटर की सड़कें और उनमें भी गड्ढों से पटी पड़ी कई सड़कें होने के बाद भी पूरे शहर में केवल 15 सड़कों का डामरीकरण करने का निर्णय लिया गया। इनमें भी 12 मीटर से अधिक चौड़ी सड़कों का ही डामरीकरण हो सकेगा।
मंगलवार को हुई महानगर पालिका के स्थायी समिति की बैठक में अधीक्षक अभियंता अजय पोहेकर के प्रस्ताव रखे जाने के बाद समिति द्वारा मंजूरी देने की जानकारी सभापति प्रकाश भोयर ने दी। चर्चा के उपरांत इन सड़कों का डामरीकरण तुरंत शुरू करने के निर्देश प्रशासन को दिए। गत बैठक में ही सभापति ने जिन सड़कों पर अधिक गड्ढे हैं, ऐसी सड़कों के डामरीकरण करने के निर्देश दिए थे। स्थायी समिति द्वारा दी गई मंजूरी के अनुसार पूरे जोन में केवल एक से दो सड़कों का ही डामरीकरण करने को हरी झंडी दी गई है, जबकि वास्तविकता ये है कि प्रत्येक जोन में कम से कम 15 से 20 सड़कों को डामरीकरण करना अनिवार्य हो गया है। कई सड़कों पर वर्षों से डामरीकरण नहीं होने से पूरी तरह उखड़ी हुई है। प्रस्ताव के अनुसार इन 15 सड़कों के डामरीकरण पर करीब 16 करोड़ का खर्च होने का अनुमान लगाया गया है। बताया जाता है कि मनपा के सार्वजनिक निर्माण कार्य विभाग की ओर से शहर की सड़कों का सर्वेक्षण किया गया। आश्चर्यजनक यह है कि जिन अधिकारियों द्वारा सर्वेक्षण किया गया, उन्हें अन्य सड़कों पर गड्ढे क्यों दिखाई नहीं दिए। इस तरह की आपत्ति कुछ सदस्यों द्वारा जताई गई।
तो VKB News के सुबह के प्राइम टाइम में अब तक के लिए इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।